Welcome to exam तक। आज है 22 अक्टूबर और 22 अक्टूबर 2020 से बनने वाले सभी मोस्ट इंपोर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। साथ में मैं आपको हर एक क्वेश्चन के साथ में डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी बताऊंगा, जिससे आपको Current Affairs के साथ साथ स्टैटिक्स जीके काफी ज्यादा इंप्रूव हो जाएगा। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना, तो पूरा वीडियो ध्यान से जरूर देखिएगा। इसकी क्विज एंड पीडीएफ आपको Telegram चैनल पर मिल जाएगी, सो ज्वाइन कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगा लीजिए आप लोग। पहला ही क्वेश्चन, हाल ही में भारत ने किस देश को मालाबार नौसैनिक युद्धाभ्यास में हिस्सा लेने के लिए आमंत्रित किया है? तो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए मालाबार युद्धाभ्यास से संबंधित। मैं आपको बता दूं 1932 से शुरू हुआ था। उस समय जो है भारत और अमेरिका ही इसमें हिस्सा लिया करते थे, ठीक है ना, यानी कि दोनों ही देश, एंड ये नौसेना युद्धाभ्यास है, ठीक है ना। उसके बाद 2015 के बाद जो है तीसरा देश इसमें शामिल हुआ जापान। तो अब ये परमानेंटली अगर पूछ लिया जाए कि मालाबार युद्धाभ्यास जो है किन देशों के बीच में होता है, तो भारत, अमेरिका एंड जापान, इन तीन देशों के बीच में होता है। लेकिन अगर पूछ लिया जाए कि मालाबार युद्धाभ्यास 2020 कितने देशों के बीच में हुआ, तो चार देशों के बीच में हुआ। ऑस्ट्रेलिया जो है इसने भी 2020 में हिस्सा लेगा, अभी नवंबर में आयोजित होने वाला है मालाबार नौसैनिक युद्धाभ्यास, उसमें ऑस्ट्रेलिया भी हिस्सा लेगा, ठीक है ना। तो अभी जो है 2020 में चार देश मालाबार नौसैनिक युद्धाभ्यास में हिस्सा लेंगे। मोस्ट इंपोर्टेंट याद रखना, बंगाल की खाड़ी एंड अरब सागर में आयोजित होगा, ठीक है ना। अब ये इंडियन नेवी का एक्सरसाइज है, तो इंडियन नेवी का हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में है। इंडियन नेवी की स्थापना कब हुई थी? 1612 में इसकी स्थापना हुई थी। इंडियन एयरफोर्स की कब हुई थी? 1932 में, ठीक है ना। एंड इंडियन नेवी डे कब मनाया जाता है? 4 दिसंबर को मनाया जाता है। नेवी चीफ कौन है? Karambir Singh, admiral Karambir Singh present time navy chief है। नेवी की कितनी कमान है? तो 3 कमान है। इसके अलावा आर्मी एंड एयरफोर्स की साथ साथ कमान है, वो भी आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। अगर बात की जाए रिसेंटली हुए युद्धाभ्यास के बारे में, तो पैसेज युद्धाभ्यास हुआ था इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया के बीच में, जी मैक्स युद्धाभ्यास हुआ था भारत और जापान के बीच में, बोंगो सागर युद्धाभ्यास हुआ था भारत और बांग्लादेश के बीच में। तो ये तीन एक्सरसाइज अभी हुई थी जो कि इंपॉर्टेंट याद रखनी है। एंड इसके अलावा कावकाज युद्धाभ्यास जो कहां पर होने वाला, रूस में होने वाला था, जिससे भारत ने मतलब उसमें हिस्सा लिया नहीं है, तो ठीक है ना, वो भी आपको इंपॉर्टेंट याद रखना, कावकाज युद्धाभ्यास, ठीक है ना। इसके अलावा जो है सागर कवच युद्धाभ्यास इंडियन कोस्ट गार्ड ने किया था कोची में, वो भी आपको याद रखना। तो सभी बातें जो आपको मोस्ट इंपोर्टेंटली याद रखना है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बात करें सेकंड क्वेश्चन की। हाल ही में किसने महिलाओं की सुरक्षा के लिए सेफ सिटी प्रोजेक्ट का शुभारंभ किया? तो अभी जो केंद्र सरकार की पायलट योजना के तहत जो है प्रमुख 12 शहरों में योजना शुरू की, जिसमें जो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ भी शामिल है। तो अभी उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने जो है अभी इसको शुरू किया उत्तर प्रदेश में सेफ सिटी प्रोजेक्ट, ठीक है ना। तो ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। इसमें जो है सार्वजनिक जगहों पर महिलाओं की सुरक्षा और उनको लिए उनके लिए भय मुक्त वातावरण बनाने के लिए जो है सेफ सिटी प्रोजेक्ट शुरू किया। ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना, आनंदीबेन पटेल ने 180 दिन तक लगातार ये अभियान चलेगा इसमें उत्तर प्रदेश में, ठीक है ना। तो ये आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना है।
अब ये उत्तर प्रदेश में शुरू हुआ है। तो उत्तर प्रदेश के सीएम कौन है? योगी आदित्यनाथ। गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। आनंदीबेन पटेल मध्य प्रदेश की भी गवर्नर है, ये भी आपको याद रखना, क्योंकि लालजी टंडन का निधन हो गया, उसके बाद इनका चार्ज, एमपी का भी चार्ज इनके पास है, ठीक है ना। उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? लखनऊ है यहाँ की राजधानी, जो कि गोमती नदी के किनारे बसी हुई है। उत्तर प्रदेश का हाईकोर्ट कहाँ है? इलाहाबाद में है उत्तर प्रदेश का हाईकोर्ट, ठीक है ना। उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य की अगर बात की तो कथक लोक नृत्य जो है वो उत्तर प्रदेश से संबंधित। इसके अलावा अगर बात की उत्तर प्रदेश की हाल ही में तो मिशन शक्ति महिलाओं की सुरक्षा के लिए उत्तर प्रदेश ने ही शुरू किया था। अगर बात की उत्तर प्रदेश की तो रोजगार छतरी योजना उत्तर प्रदेश ने शुरू की थी। हर्बल रोड परियोजना उत्तर प्रदेश ने, बाल श्रमिक विद्या योजना उत्तर प्रदेश सरकार ने शुरू की थी। तो ये सभी जो है मोस्ट इंपोर्टेंट है उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित। कोविड 19 टेस्टिंग में नंबर वन पर कौन रहा था? उत्तर प्रदेश रहा था। सभी बातें आपको उत्तर प्रदेश राज्य के बारे में इंपोर्टेंटली याद रखनी। चलिए नेक्स्ट बात करें थर्ड क्वेश्चन की। हाल ही में किस राज्य में काती बिहू, कंगाली बिहू त्योहार मनाया गया? मोस्ट इंपोर्टेंट है काती बिहू, ये क्या है? इसका मतलब है कंगाली बिहू, यानी कि इसका अर्थ होता है गरीबों का त्योहार, तो ठीक है ना। ये हाल ही में असम राज्य में मनाया गया, ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। अभी असम में जो है फसल उगने का समय है एंड इसी बिहार इसी बीच में जो है अक्टूबर के मध्य में ये दिवस ये मनाया जाता है त्योहार काती बिहू, ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। बिहू लोक नृत्य भी जो कहां से संबंधित है तो वो भी जो है असम राज्य से संबंधित है, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। अगर बात की जाए असम की तो राजधानी क्या है? दिसपुर है यहाँ की राजधानी। सर्वानंद सोनोवाल है सीएम, राज्यपाल कौन है? जगदीश मुखी है यहाँ के governor. Important national park Kaziranga national park, जहां पर भारत का एकमात्र गोल्डन टाइगर देखा गया था हाल ही में। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन छपेगा आपके एग्जाम में। एकमात्र गोल्डन टाइगर काजीरंगा अभ्यारण्य में देखा गया था। एक सिंह के गेंडे के लिए कौन सा फेमस है? तो काजीरंगा ही फेमस है, ये भी आपको याद रखना। Orang national park and Manas national park, ये भी इंपॉर्टेंट याद रखना है। इसके अलावा दिहांग पटकाई नेशनल अभ्यारण्य, वो भी इंपॉर्टेंट क्योंकि वो पहले अभ्यारण्य था एंड अभी उसको नेशनल पार्क बना दिया गया है, दिहांग पटकाई नेशनल पार्क। असम की अगर बात की जाए, माजुली द्वीप कहां पर है? विश्व का सबसे बड़ा नदीय द्वीप, तो वो जो है असम में स्थित है एंड असम का तैंतीसवां जिला भी उसे बनाया गया माजुली को, ठीक है ना। तो ये सभी आपको असम के बारे में याद रखना है। चलिए नेक्स्ट बात करें चौथे क्वेश्चन की। हाल ही में किस राज्य की सड़क विकास के लिए एडीबी के साथ 177 मिलियन डॉलर का समझौता किया? ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए 177 मिलियन डॉलर एडीबी देगा अभी महाराष्ट्र सरकार को, यह आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। महाराष्ट्र में जो छोटे शहर और कस्बे हैं उनमें सड़कों के विकास के लिए 177 मिलियन डॉलर का ये जो है सहायता देगा एडीबी, ये आपको याद रखना। अभी एडीबी ने हाल ही में 300 मिलियन डॉलर राजस्थान को भी दिए थे, वो जलापूर्ति के लिए दिए थे, ठीक है ना, ये आपको याद रखना। अब एडीबी ने दिए हैं ये, तो एडीबी के बारे में आपको इंपॉर्टेंट याद रखना सभी बातें। अध्यक्ष कौन है? मासात्सुकु असाकावा प्रेजेंट टाइम में अध्यक्ष है। अगर एडीबी के उपाध्यक्ष की बात की जाए, अशोक लवासा जो कि पहले चुनाव आयुक्त थे, वो अभी एडीबी के उपाध्यक्ष है, ये भी आपको याद रखना। इसका हेडक्वार्टर क्या तो मनीला फिलीपींस में इसका हेडक्वार्टर है। स्थापना हुई थी 1966 में, ठीक है ना।
अब ये महाराष्ट्र सरकार के साथ समझौता किया तो महाराष्ट्र के सीएम कौन है? उद्धव ठाकरे है महाराष्ट्र के सीएम। महाराष्ट्र के राज्यपाल कौन है? भगत सिंह कोश्यारी है महाराष्ट्र के प्रेजेंट टाइम में गवर्नर। ये भी आपको याद रखना। महाराष्ट्र के प्रेजेंट टाइम में लोक नृत्य कौन से? लावणी लोक नृत्य, कोली लोक नृत्य, लजीम एंड पावरी। इसके अलावा तमाशा लोक नृत्य भी जो है महाराष्ट्र से संबंधित है। तो ये इंपॉर्टेंट लोक नृत्य है जो कि महाराष्ट्र से संबंधित पूछे जाते हैं। महाराष्ट्र की राजधानी है बॉम्बे एंड महाराष्ट्र की ग्रीष्मकालीन राजधानी है नागपुर। ये भी आपको याद रखना। फ्रेंड्स, जो Current Affairs के वीडियो होते हैं आपके सभी एग्जाम्स के लिए Delhi police, SSC, banking, railway, PCS, air force, navy, इन सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि यहाँ पर आपको Current Affairs तो मिलता ही है, साथ में आपको स्टैटिक्स जीके काफी ज्यादा इंप्रूव होता है। तो डेली Current Affairs का वीडियो जरूर देखिए एंड वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको डेली नोटिफिकेशन मिल सके एंड सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए। यहाँ पर आपको जीके मिलता है, साथ में आपको कितना स्टैटिक्स जीके मिलता है, जैसे लोक नृत्य हो गया, सीएम, गवर्नर हो गया, कोई भी नेशनल पार्क वगैरह सब कुछ जो है ना, स्थापना, हेडक्वार्टर, अध्यक्ष, ये सब मिलता है आपको जीके में, Current Affairs में। तो डेली Current Affairs का वीडियो जरूर देखिए एंड शेयर जरूर कीजिए। चलिए नेक्स्ट बात का पांचवें क्वेश्चन की, हाल ही में किसने आयुष्मान सहकार योजना का शुभारंभ किया है? तो आयुष्मान सहकार योजना का हाल ही में शुरुआत की है केंद्रीय कृषि कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने। इनका नाम आपको याद रखना, इन्होंने हाल ही में शुरुआत की है एंड इसको जो है एनएसडीसी मैनेज करेगी सब, राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम, ठीक है ना, एनएसडीसी, इसके बारे में आपको याद रखना है। एंड आयुष्मान सहकार योजना, इस योजना के तहत क्या हुआ तो गांवों में जो है स्वास्थ्य स्तर को सुधारने के लिए ये योजना शुरू की, आयुष्मान सहकार योजना, ठीक है ना। अब अगर बात की जाए राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम की तो 1963 में इसकी स्थापना हुई थी, राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम। इसके बारे में मैंने आपको क्यों बताया, क्योंकि अभी जो है यही इस योजना को मैनेज करेगी, आयुष्मान सहकारी योजना को। नरेंद्र सिंह तोमर के बारे में एक और बात आपको याद रखनी है, अभी हरसिमरत कौर बादल ने इस्तीफा दे दिया खाद्य प्रसंस्करण मंत्री से, तो उनका डिपार्टमेंट भी नरेंद्र सिंह तोमर के पास है। पूछ लिया जाएगा कि खाद्य प्रसंस्करण मंत्री कौन है प्रेजेंट टाइम है, तो नरेंद्र सिंह तोमर है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बात का छठे क्वेश्चन की, हाल ही में आयोजित वाई ट्वेंटी ग्लोबल समिट में भारत की ओर से हिस्सा किसने लिया? तो अभी वाई ट्वेंटी ग्लोबल समिट आयोजित हुआ है एंड उसमें भारत की ओर से हिस्सा लिया किरण रिजिजू ने, ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। अब ये वाई ट्वेंटी क्या, जी ट्वेंटी तो सुना होगा आपने, तो जी ट्वेंटी ऑर्गेनाइजेशन के अंडर में ये वाई ट्वेंटी ग्लोबल समिट आयोजित हुआ है, ठीक है ना। इसकी अध्यक्षता किसने की, तो सऊदी अरेबिया ने की, क्योंकि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2020 में सऊदी अरेबिया में ही होने वाला, ठीक है ना। अब वाई ट्वेंटी का मतलब क्या, यूथ ट्वेंटी, ठीक है ना। कोविड के बाद में, जब अभी कोविड चल रहा है तो उसके बाद में युवाओं के लिए एम्पावरमेंट, उनके लिए जो रोजगार है, स्किल डेवलपमेंट, युवाओं के लिए जो है बेहतर अपॉर्चुनिटीज के लिए जो है वाई ट्वेंटी ग्लोबल समिट अभी जो है हुआ था एंड उसमें भारत की ओर से हिस्सा लिया था खेल एवं युवा मामलों के मंत्री किरण रिजिजू ने, यह आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना, ठीक है ना। किसने होस्ट किया था? सऊदी अरेबिया ने। सऊदी अरेबिया की राजधानी क्या है? रियाद है राजधानी एंड रियाल है मुद्रा, ठीक है ना। अगर इसकी थीम की बात की, क्योंकि ये किस विषय पर आयोजित हुआ था, तो government youth dialogues on post COVID nineteen opportunity. तो कोविड नाइनटीन के बाद में युवाओं के पास में कौन सी अपॉर्चुनिटी होगी, इसी के बारे में इसकी थीम थी। एंड ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना, ग्लोबल समिट इसमें हिस्सा लिया था किरण रिजिजू ने, अध्यक्षता की थी सऊदी अरेबिया ने, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बात करें सातवें क्वेश्चन की। हाल ही में किसने असम के बोंगाई गांव जिले में भारत के पहले मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क की आधारशिला रखी? इंपॉर्टेंट है, असम के बोंगाई गांव जिले में भारत के पहले मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क की आधारशिला भी किसने रखी है? तो ये रखी सड़क राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने। ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना, ठीक है ना। एंड ये जो है पूरे नॉर्थ ईस्ट रीजन में ट्रांसपोर्ट की सुविधा में जो है काफी सुधार लाएगा, चाहे वो सड़क हो, रेल हो या फिर हवाई यात्रा हो। तो ये जो असम के बोंगाई गांव जिले में गांव में स्थित होगा, भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क है, ठीक है ना। ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। अगर नॉर्थ ईस्ट से संबंधित एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, सप्त भगिनी सेवन सिस्टर आपने सुना होगा, ठीक है ना। तो सेवन सिस्टर में कौन से स्टेट शामिल है? अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, असम, मेघालय, त्रिपुरा, ये जो सात स्टेट है ये है सेवन सिस्टर में शामिल। सिक्किम जो है सेवन सिस्टर में शामिल नहीं है। कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं एंड मैंने आपको कई बार Current Affairs में भी बताया है, ठीक है ना। तो ये आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना। चलिए नेक्स्ट बात का आठवें क्वेश्चन की। हाल ही में केंद्र सरकार ने चुनाव प्रचार खर्च की सीमा को कितने प्रतिशत बढ़ा दिया? तो भाई साहब नेताओं को मजा पड़ गया है क्योंकि 10% जो है अभी जो है चुनाव प्रचार खर्च में सामग्री को बढ़ा दिया है। हालांकि मैं आपको बता दूं, एक्चुअल में आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि ये जो है इसकी जितनी भी लिमिट होती है इतनी लिमिट से ज्यादा ही खर्चा होता है। एक एमपी का जो है सत्तर लाख पहले किया जा सकता था, अब सतहत्तर लाख जो है खर्चा किया जा सकता है, दस परसेंट की छूट दी है। एंड इसके अलावा जो है अट्ठाईस लाख समथिंग एमएलए की है लिमिट एंड अट्ठाईस लाख से ज्यादा अब जो है लगभग तीस लाख खर्च कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं गांवों में सरपंचों में भी जो है लगभग बीस पच्चीस लाख तो खर्चा कर देते हैं, तो एमएलए के अट्ठाईस लाख वो तो करोड़ों में जाते हैं, ठीक है ना। तो चुनाव प्रचार खर्च जो अभी कितना बढ़ा है दस परसेंट, ये आपको याद रखना है, एक्चुअल में एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। अगर बात की जाए चुनाव आयोग की, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, स्थापना कब हुई थी? नाइनटीन फिफ्टी में इसकी स्थापना हुई थी पच्चीस जनवरी को, इसीलिए राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाते हैं? पच्चीस जनवरी को, इंपॉर्टेंट याद रखना है। एंड चुनाव आयोग का आर्टिकल कौन सा है? तो तीन सौ चौबीस आर्टिकल है, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। कौन सा आर्टिकल है? तीन सौ चौबीस जो आर्टिकल है वो है चुनाव आयोग, आयोग से संबंधित, ये आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना, ठीक है ना। चुनाव आयोग की स्थापना प्रेजेंट टाइम में मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? सुनील अरोड़ा है। इसके अलावा राजीव कुमार एंड सुशील चंद्रा दो अन्य चुनाव आयुक्त है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बात करें नाइन्थ क्वेश्चन की। हाल ही में भारत ने ईरान के चाबहार पोर्ट के बीच कार्गो की आवाजाही के लिए कितने वर्ष तक रियायत दर बढ़ा दी है? तो अभी जो है भारत ने जवाहरलाल नेहरू पोर्ट जो बॉम्बे में है उसके और चाबहार पोर्ट के बीच में जो है कार्गो की आवाजाही को बढ़ावा देने के लिए, उनमें जो है ज्यादा से ज्यादा व्यापार को बढ़ावा देने के लिए एक वर्ष तक जो है टैक्सेस में छूट दी है। फोर्टी परसेंट टैक्स जो है छूट दी गई इन दोनों बंदरगाहों के बीच में जो भी कार्गो चलेंगे, ठीक है ना। तो ये बहुत ही ज्यादा आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। जवाहरलाल नेहरू पोर्ट कहां पर है? महाराष्ट्र बॉम्बे में। एंड चाबहार पोर्ट कहां? ईरान में। चाबहार पोर्ट को जो है भारत की सहायता से ईरान में बनाया गया है, ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। इसके अलावा चाबहार रेल प्रोजेक्ट भी है, वो मैं आपको मैप से बताऊंगा अभी।
पहले जान लेते हैं ईरान के बारे में। मुद्रा क्या है? ईरानी रियाल जो है वो है यहाँ की मुद्रा। राजधानी क्या है? तेहरान है यहाँ की मुद्रा। राष्ट्रपति है हसन रूहानी, ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना तीनों ही बातें। अगर बात की जाए मैप में तो मैं आपको बता दूं, थोड़ा सा मैप आपको साफ नहीं दिख रहा होगा, यह है ईरान, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है ना। एंड ईरान के जस्ट पास में पाकिस्तान है। पाकिस्तान का यहाँ पर कौन सा पोर्ट है? ग्वादर पोर्ट है, जो कि इंपॉर्टेंट है। एंड उस पर जो है चाइना का जो है सीधा अधिकार है, तो इसीलिए भारत ने जवाब देने के लिए ईरान में बनाए यहाँ पर चाबहार पोर्ट, ठीक है ना। इससे सिर्फ 100 किलोमीटर की दूरी है इन दोनों के बीच में, ग्वादर और चाबहार के बीच में। इसलिए स्ट्रेटेजिक तौर पर इंडिया के लिए एंड ईरान के तौर पर यह बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पर इंडिया गुजरात, ठीक है ना, तो इन दोनों के बीच में जो कार्गो की सुविधा बढ़ाने के लिए यह किया है। इसके अलावा एक रेल परियोजना भी है, चाबहार रेल परियोजना, जो कि यहां से लेकर अफगानिस्तान बॉर्डर तक जाती है। उसमें भी भारत का हिस्सा, हालांकि बीच में खबरें आई थी कि इसमें जो ईरान ने भारत को अलग कर दिया, लेकिन अलग नहीं किया, ऑफिशियल कंफर्म हो गया। ये चाबहार रेल परियोजना एंड चाबहार पोर्ट इंडिया के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी रास्ते जो है इंडिया जो Afghanistan and Middle East Asia में जा सकता है, क्योंकि और कोई रास्ता है नहीं इंडिया के पास में, सीधा डायरेक्ट भी बीच में पाकिस्तान बैठा है। तो ये जो है रास्ता इंडिया के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको ये सब याद रखना। अरब सागर यहाँ पर पड़ता है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बात का आज के दसवें और लास्ट क्वेश्चन। हाल ही में किस देश की इलावेनिल वलारिवन ने 2020 Sheikh Russel international air rifle championship में स्वर्ण पदक जीता है? तो अभी इलावेनिल वलारिवन ये किस देश की है? ये अपने इंडिया की है। नाम अजीब है, आपको कंफ्यूज नहीं होना, इंडिया की है, ठीक है ना। अब ये Sheikh Russel international air rifle championship कहां पर हुई थी? बांग्लादेश में आयोजित हुई थी, जिसमें जो है सात देशों ने हिस्सा लिया था। एंड इनमें जो है वुमेन्स में जो है इंडिया की इलावेनिल क्वालियन थी, इन्होंने ये पदक जीता है, स्वर्ण पदक। बाकी मेंस में जो है जापान के कोई थे, उनका नाम आपको याद रखने की कोई जरूरत नहीं है। बांग्लादेश में हुआ था, बांग्लादेश बोंगो सागर युद्धाभ्यास, संप्रति युद्धाभ्यास आपको याद रखना है। युद्धाभ्यास पर अलग से वीडियो आने वाली है, आप लोग जो है वेट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। बहुत जल्दी वीडियो जो है नवंबर से जो है आपको कंटिन्यूसली जीके के बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियोस मिलेंगे, ठीक है ना। फ्रेंड्स अगर आपने यहां तक वीडियो देख लिया है तो वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप, Telegram, फेसबुक पर शेयर जरूर कीजिए, सभी जगह शेयर कर दीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करवाइए अपने सभी दोस्तों के साथ। चलिए अब मैं आपको कल के सवाल का आंसर देता हूं, आज का क्वेश्चन पूछता हूं। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था जेकिंडा अर्डन किस देश की नई प्रधानमंत्री बनी है? तो न्यूजीलैंड की बनी है, सेकंड टाइम है प्राइम मिनिस्टर बनी है, चालीसवीं प्रधानमंत्री है। वहां पर जो है हर तीन वर्ष बाद इलेक्शन होता है। वेलिंगटन है राजधानी, न्यूजीलैंड डॉलर है यहाँ की मुद्रा। तो ये सभी बातें आपको याद रखनी है। अब आज का क्वेश्चन कौन सा है? तो भारत और किस देश के बीच में समुद्री युद्धाभ्यास स्लेनेक्स शुरू हुआ है? स्लीनेक्स युद्धाभ्यास भारत और किस देश के बीच में हुआ है? उस देश के बारे में आपको पूरी डिटेल जितनी भी पता हो, राजधानी, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, सभी बातें आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।